इस वीडियो में हम प्रिव कर रहे हैं नेधरलेंड्स पसस इंग्लेंड का सेकंड वंडे इंटरनेशनल मैच जो की वी आरे क्रिकेट ग्राउंड एम स्लवीन में खेला जाने वाला है मैच से रेलिटेड सारी इंफॉरमेशन आपके साथ वीडियो में शेयर करी जाएगी करते हैं तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल पर डारेकली जूड़ सकते हैं वहाँ पर अपको अप्देट मिलती है और फाइनल जो सारी स्पोर्ट से टीम होती है वो मिल जाती है डैडलाइन से पहले तो आप वहाँ पर पहुंच सकते हैं फॉलू कर सकते हैं कि ओके सो विट इंट्रो बिंग सेड हम आगे बढ़ते हैं वीडियो जो है यहां पर वेदर से स्टार्ट करते हैं वेदर क्लियर है थ्रूआउट दीडे कोई भी बारिश के चांस था नहीं है लास्ट मैश में हमने देखा बहुत अच्छा वेदर जो रहा इसी वज़े से ज यहां पर बना हुआ है अब जो रिसेंट कुछ मैचस है वहां पर क्या हुआ था यह भी चीज़ देख लेते हैं रिसेंट मैच में इंगलें ने 498 बनाया था फिल साल्ट के 122 डेविड मलान के 125 जॉस बटलर 162 नॉट आउट अट अट उसके बाद जो पारी आई थी लैम लिविंस्टन की 66 उनने बनाई 22 गेंदों पर नाबाद रहके तो यह चार बैट् सिलर और लोगन वेनविक और शेन स्नेटर ने जो है एक एक विकेट निकाला था और नेधलेंड्स की और से मैक्स उडवूड ने 50 लगाई उसके इलावा 20-22 के टोटल पे यहां पे टॉम कूपर और मूसा हमद देखने को मिले और बैस डी लीड है उल्सो स्कॉट एडवर रीस टॉपली और सैम करन को दो-दो विकेट अपीस मिला था और डैविड मलान ने कुछ ओवर बोलिंग कराई थी और उनको वहाँ पे एक विकेट भी मिल गया था ओवरॉल डिफेंडिंग साइड यानि इंगलेंड ने 232 रन से जो है मैच को डिफेंड करते विए मैच को यह कुछ देखने को मिला था वैसे पहला इनिंग में रंस बनते हैं और डिफेंड भी किया जा सकते हैं यहाँ पे तो नेधरलेंड्स आप मानी सकते हैं comparatively असोसियेट नेशन है और थोड़ा बहुत यहाँ पे इंगलेंड का पलड़ा भारी इस मैच में भी होना ही वाला ह जो इस चीज आपको माइड में रखनी है क्योंके сपिणर कर इश्यू ढ़ियो में कम होता है दो स्पिणर अगर खेलता है तो तीन पेसर जो एक टीम में खेलता है तो उसससे थोड़ा ऑगंटिंग अगर आप जो अटवंटेज है वो रहता है हमेशाँ पेस के पास इसमें कोई doubt नहीं है कि आपको second inning में pace लेके चलनी है पहला inning में आप दोनों को equal treat कर सकते हो pace और spin आपके लिए equal हो सकता है match preview पे आजाते हैं यहाँ पे आपको playing 11 देखने को मिलेगी Netherlands के और से Vikramajid Singh open करेंगे max odd out के साथ इनका दोनों का form recent में काफी तगड़ा रहा है तो मैं recommend करूँगा कि अगर आप दोनों opener लेके चलते हैं तब भी आपके लिए कोई ज़्यादा खराब बात नहीं है आप दोनों को लेके चल सकते हैं recent form दोनों का अच्छा है एक left hander है और एक right hander है और मुसा अहमद वन डाउन पर खेलते हैं देखने को मिल सकते हैं recent थोड़ा गड़बड है form तो उतना खास नहीं है उसके बाद बैस्टी लीडे हैं और टॉम कूपर है इनको देखने को मिलेगा टॉम कूपर जो है last big bash में खेले हैं बैस्टी लीडे के अगर बात करें तो बोलिंग भी करा सकते हैं last match में भी बोलिंग कराई और खुब फिटवाए थे रन इनोंने भी Scott Edwards आएंगे जो middle order में खेल रहे हैं last match में 72 रन के नाबाद इनिंग खेल के आ रहे हैं Peter Sealer की बात करें तो इनका recent form अच्छा है आपको देखने को मिल सकते हैं एक और यहां पर changes की possibility बहुत ज्यादा है खास करके Netherlands की और से इवन मैं इंग्लेंड की और से भी possibility मानके चले रहा हूँ Vivian Nigma या Clayton जो Floyd है वो आ सकते हैं in place of Philip Bossaven तो इनकी जगा जो यहां पर changes हो सकते हैं मैं अज़ा मानता हूँ किनके स्नेटर और फिर लोगन वेन भी कि यह दो पेसर आप मानके चलो रहेंगे बाकी यहां पर मेरे को लगता है कि थोड़ा बहुत Bossaven और Aryan Dutt में से किसी एक को या दोनों को बाहर जाना पड़ सकता है और बेंच में जो प्लेयर्स है Vivian Nigma होगे Clayton Floyd होगे या जो हैं पर टिम प्रिंगल होगे तो इन सब को try किया जा सकता है इवन प्रिंगल जो है वो I guess domestic लेवल पर जो county मैचे से महाँ पर खेलते हैं तो उन्होंने काफी ठीक ठाक वहाँ पर फार्म रखा हुआ भी है इंगलेंड के और से capital 11 हो सकती है ये चीज़ भी देख लेते हैं Jason Roy ओपन करेंगे Phil Salt के साथ लाश मैच में Phil Salt ने अपनी पहली ODI 100 लगाई है और Jason Roy जो बहुत ही सस्ते में निपट गए थे तो इस मैच में हो सकता है लेकिन स्टिल लाश मैच में जल्दी निपट गए थे अब इस मैच में आप एक्सपक्ट कर सकता हैं कि एक बड़ा टोटल इनके बनले सी भी आपको देखने को मिलेगा डेविड मलान वन डाउन पर आपको देखने को मिलेंगे लाश मैच में बहुत अची इनिंग खेल के आ रहे हैं 109 बोल स्पेट 125 माने बोला था वन डे क्रिकेट के लिए ये बैट्समन टेलर मेड है इनके लिए बहुत अची जो है सिचुएशन रहती है जब वन डाउन प काफी अची इनिंग खेली थी सो इनका बैटिंग ओडर फिक्स नहीं है स्टिल आपको मान के चलना है कि ये नीचे ही खेलेंगे लेकिन हो सकता है अगर जैसे लाश मैच में बहुत अच्छी पार्टनर्शिप होगी तो फिर लिविंस्टन और जो है जो है जो है जो है जो ह पहले ही गेंट पर आउट होगे पीटर सीलर ने इनको जो काफी अची डिलिवरी के साथ वो आउट किया था लवी डेवली करा के सो इस मैच में हो सकता है थोड़ा बहुत कमबैक करने के देखे लेकिन मेरे अकोर्डिंग वैसे रीसेंट फार्म देखते भी नहीं लग रह सकता है और रीसेंट में जो आई पेल है वहां पर भी बहुत अच्छा करके आ रहे हैं सो इन फॉर्म प्लेयर हैं आपको ड्रॉप नहीं करना है साम करन की बात करें तो रीसेंट में इनका बोलिंग से तो काफी अच्छा रेकॉर्ड रहा ही है बैटिंग से इन्होंने काफ ये भी बाहर हो सकता है तो ये दो पेसर्स की जगा कोई और आ सकता है जो मोशली मेरे को लग रहा है कि चांसस देने कि अगर सोचे तो फिर जो ब्रैडनिन कार्स हैं और डेविट पेन है इनको जो हो सकता है यहां पर वरना दो डेबियू हो सकते हैं लिउक वुड और जादा अविलियबिलिटी नहीं है लोग-वुड और ब्रैडनिन कार्स आउ डेविड पेनी इन तीनों में से किसी एक को इस मैच में चांस मिल सकता है और जो बचेगा उसको नेक्स मैच में चांस मिल सकता है तो यह पॉसियबिलिटी नज़र आ रही है ड्राफ टीम की बा लिविंग स्टन तक बैटिंग आ सकती है मैं ये मान की चल रहा हूँ और डेविड मलान तो मैंने टॉप ओडर लगबग पूरा कवर कर लिया है पांट से छे बैट्समें मैं आराम से जो यहां पर कवर कर लिया है और रहे बात तो बीच में यहां पर मैं छोड़ा हूँ और को तो बस उनके इलावा सारे बैट्समें मेरे कवर हो चुके हैं इवन मोहिनली को भी मैंने रखा हुआ है अब देखो मोहिनली रखूंगा या तो सैम करन रखूंगा अगर बोलिंग फर्स्ट आती है तो फिर सैम करन मेरी टीम में आ सकते हैं अगर बैटिंग फर्स्ट आत जो स्वारी शेन स्नेटर को मैंने रखा हुआ है अब हो सकता है आरेंदत ना खेले तो फिर इनकी जगा मेरे को चेंज करना पड़ेगा तो इनकी जगा कोई भी आप च्वाइस कर सकते हैं अब ये सिनारियो है कि पहला बैटिंग करती है टीम तो फिर बैट्समें ज्यादे रखने है अगर पहला बोलिंग करती है तो फिर आपको बोलिंग पे ज्यादा जो है इंगलेंड के प्लेयर को एड करना है तो यह आपको changes टॉस्ट के बाद अपने आपसे करने पड़ेंगे Livingston, Josh Butler, David Malan, यह अक्सर जनता अभी captain बना के चल रहे हैं यह small leagues के लिए आप भी लेके जा सकते हैं अगर थोड़ा बहुत risk लेना है तो मैं कहूँगा कि Jason Roy और Phil Salt ये काफी अच्छा option नजर आ रहे हैं Even Phil Salt को 15-16% आ अलरीड़ी जब मैं वीडियो रेकॉर्ड कर रहा हूँ तो लोगों ने vice captain भी बनाया हुआ है लेकिन मैं मानता हूँ कि आप captain even लेके चल सकते हैं तो ये था आपके सामने statistical और थोड़ा बहुत logical analysis आपको अगर वीडियो सही लगा हो तो like जुरूर कर दे वीडियो को और चैनल पे new हो तो subscribe कर सकते हो जो bell icon बनके आएगा उस call पर set करना और टेलिग्राम पर follow करो description में आपको link मिलेगा टॉप पे ही वहाँ से आप जॉइन कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल पे final update और टीम आपको इस match की और सारे जो sports हैं जो dream गारा हो गई या किसी और other fantasy पे सब के आपको teams मिलते हैं बिल्कुल free में आप तो जॉइन कर सकते हैं description की link से इस वीडियो को करते हैं यहीं पर आप अप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और न्यू अपडेट्स के साथ अंटिल देन टाड़ा बाई बाई